हेलो एस्पिरेंट, स्वागत है आप सब लोगों का UPSC with Payal Gupta में। देखिए, अभी तक हम लोग देख चुके हैं कि अल्बकरीक की डेथ के बाद एक वैक्यूम क्रिएट हो जाता है और बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल चेंजेस जो हैं भारत में पोर्टुगीज़ की तरफ से नहीं आते हैं। उसके बाद नीनो डा कुन्हा आते हैं 1529 से 1538 तक, और उन्होंने अपनी कैपिटल को चेंज किया कोचीन से गोवा के अंदर, और क्या-क्या काम किए वो हमने देखा। पोर्टुगीज़ के लिए क्या-क्या चीज़ें फेवरेबल रही भारत में जो उनको एक्सपेंशन करने में मदद कर सकी, कौन-कौन से स्टेट्स उन्होंने भारत के अंदर बसाए और किस तरीके से उनके फीचर्स रहे हैं भारत के अंदर, उन चीज़ों को हमने समझा। पोर्टुगीज़ की एडमिनिस्ट्रेशन कैसी थी, मतलब पहले वायसराय थे, फिर एक रेवेन्यू ऑफिसर थे उनके यहाँ पे, हमारे यहाँ पे उनके, इन चीज़ों को देखा। उनकी रिलीजियस पॉलिसी कैसी होती थी उनको देखा कि किस तरीके से अकबर और जहांगीर के प्रिय रहे वो, अकबर और जहांगीर के साथ ज़्यादा उनकी लड़ाइयाँ नहीं हुई है, लेकिन बाद में आप देखोगे कि मुगल्स के साथ इनकी फेवर जो है वो लूज़ हो जाती है। क्यों हो जाती है उसको आज के सेशन में हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले हम मुगल्स का टाइम पीरियड देख लेते हैं। देखिए, इसकी डिटेल आप लोग मेडिवल हिस्ट्री के अंदर पढ़ोगे, मैं सिर्फ आपको टाइम पीरियड बता रही हूँ। 1526 में फर्स्ट बैटल जो थी पानीपत की, उसके अंदर आप लोग देखोगे कि 1526 में बाबर राजगद्दी पे आ जाते हैं। 1526 से 1530 तक इनका राइन रहता है। उसके बाद हुमायूं 1530 से 40 तक रहते हैं, फिर वो भाग जाते हैं, लेकिन 1555 में फिर वापस आ जाते हैं। अकबर 1556 से 1605 तक रहेंगे, जहांगीर 1605 से 28 तक रहेंगे, शाहजहां 1628 से 58 तक रहेंगे और औरंगजेब 1658 से 1707 तक रहेंगे। 1707 से लेके और 1857 तक भी मुगल भारत में होते हैं, लेकिन उनको क्या कहा जाता है, लेटर मुगल। और इनकी बहुत ज़्यादा रेलिवेंस नहीं है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लीडर नहीं थे, बहुत ही छोटे-छोटे समय के लिए आते थे और चले जाते थे। इनको राजा बनाने वाले ही कुछ और लोग होते थे जिनको किंग मेकर कहा जाता था। हम आगे मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर इन बातों को समझेंगे, एक एक कौन-कौन लेटर मुगल आए, कैसे उनका राज रहा, उनको देखेंगे। तो अठारह सौ सत्तावन तक भारत में मुगलों का राज रहा, लेकिन पावरफुल मुगल सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ सात तक रहे, 1707 तक रहे। अब इसके साथ इनको मैच करके देखना, पोर्चुगीज आते हैं 1498 में, डच आते हैं 1605 में, यानी कि बाबर, हुमायूं, अकबर के जाने के बाद। अब जहांगीर भी आप लोग देखोगे बहुत ज़्यादा पावरफुल नहीं है जितने बाबर और अकबर थे, उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है। तो और यूरोपियन शक्तियों को भारत के अंदर आने का मौका मिल गया। डच 1605 में आते हैं, इंग्लिश 1608 में आते हैं, फ्रेंच 1668 में आते हैं। जिस समय इंग्लिश लोग भारत में आ रहे हैं, इसको समझना, जिस समय इंग्लिश लोग भारत में आ रहे हैं 1608 में, उस समय कौन है? उस समय जहांगीर दिल्ली की गद्दी पे बैठे हैं। जहांगीर इतने ज्यादा एबल नहीं थे जितने अकबर थे।
तो अब इंग्लिश लोग आसानी से पोर्टुगीज से लड़ाई कर सकेंगे। 1612 में बैटल ऑफ स्वाली होल होती है, बैटल ऑफ स्वाली होल होती है, और इस स्वाली होल में जो सूरत के पास एक जगह है, इस स्वाली होल की बैटल में पोर्टुगीज को हरा देते हैं इंग्लिश। तो भारत के अंदर आके दूसरी विदेशी शक्तियां आपस में लड़ रही है और राजा चुप बैठा है। ऐसा क्यों? क्योंकि राजा कमजोर है। तो आप देखोगे जितने भी एक्सपेंशन हो रहे हैं डच के, इंग्लिश के, फ्रेंच के, वो अकबर के जाने के बाद हो रहे हैं, यानी कि एक पावरफुल राजा जब चला जाता है उसके बाद होंगे। और फिर इसी बीच आप देखोगे जब औरंगजेब अपनी गद्दी पे आता है तो फिर कुछ समय के लिए जो ये ब्रिटिशर्स लोग हैं वो कुछ नहीं कर पाएंगे। फिर एक नया मोड़ आएगा 1757 बैटल ऑफ प्लासी से, क्योंकि औरंगजेब खुद बहुत ज़्यादा पावरफुल था। सिमिलरली शहंशाह भी बहुत ज़्यादा पावरफुल होता था, लेकिन जहांगीर कंपैरेटिवली वीक होता था। तो इन सब चीज़ों को कोरिलेट करते हुए हम पढ़ेंगे। याद रखना कि कौन सी यूरोपियन पावर कब आई थी फॉर प्रीलिम्स। अब आगे बढ़ते हैं। अभी तक हम लोगों ने देखा कि किस तरीके से जो पोर्टुगीज लोग थे, हालांकि बहुत ज़्यादा रिलीजियस कन्वर्जन वो लोग कर रहे थे, लेकिन उस कन्वर्जन के बाद भी अकबर और जहांगीर उन लोगों को, उन लोगों के प्रति इनटॉलरेंट थे। उन लोगों के प्रति जो है मतलब कि उन लोगों को बर्दाश्त कर रहे थे और उन लोगों के साथ अच्छे संबंध बनाए हुए थे अकबर और जहांगीर दोनों ने ही। क्या वजह थी ये मैंने आपको पहले ही बताया था। अकबर हमेशा सूफियों के साथ रहा और इसका जो इबादत खाना का सिस्टम था उसने क्रिश्चियन मिशनरीज को इसके कोर्ट में आने की आज्ञा दी। सेम जहांगीर का कंसेप्ट था, उसने भी अपने पिता के चिन्ह कदमों पे चलते हुए इन्होंने भी क्रिश्चियन मिशनरीज को अपने कोर्ट के अंदर इन्वाइट किया था। अब एंट्री कर रहे हैं और यूरोपियन पावर की, यानी कि 1608 में अब ब्रिटिशर्स आते हैं मुगल कोर्ट में, और इनके आने से पोर्चुगीज कैसे अपनी फेवर को लूज करते हैं उसको समझेंगे। 1605 में डच आ चुके हैं, 1605 में डच आ चुके हैं और 1608 में ब्रिटिशर्स आते हैं। अब देखो ब्रिटिशर्स आ रहे हैं, ब्रिटिशर्स भी ट्रेड करने आ रहे हैं, ब्रिटिशर्स को भी नेवी की नॉलेज है, तो ये बातें पोर्चुगीज को अच्छी नहीं लगेंगी। वो नहीं चाहेंगे कि भारत के अंदर हमारे कोई कॉम्पिटिटर आए। 1608 में कैप्टन विलियम हॉकिंस भारत के अंदर आते हैं, उनके शिप हेक्टर के ऊपर, शिप का नाम है हेक्टर, और सूरत के अंदर पहुंचते हैं। और इन्होंने ये जो फरमान है, मतलब कि जेम्स वन जो किंग ऑफ इंग्लैंड थे, उनसे एक लेटर रिसीव किया था कि आप लोग जाएं जहांगीर की कोर्ट के अंदर और अपने बिजनेस के लिए परमिशन लें। अब वहां पे कौन थे? फादर पिन हीरो थे। फादर पिन हीरो ये कौन थे? जब थर्ड मिशन, जब थर्ड मिशनरी का जो कंसेप्ट आता है, जो जहांगीर ने तीसरा मिशन बनाया था, इसको याद रखना। देखो मैं आपको याद दिखा, यहाँ पे दिखाती हूँ मैं आपको। जब जहांगीर ने क्या किया, जब जहांगीर ने तीसरा मिशन बुलाया था तो उस समय father Pinheiro, Emmanuel Pinheiro Bharat के अंदर आते हैं और जेरोम जेवियर इनके साथ भारत के अंदर आते हैं। ये दोनों तीसरे मिशन में भारत में आते हैं और यहीं रह जाते हैं, मुगल कोर्ट के अंदर ही रह जाते हैं। ठीक है, अब ये पिनहेरो बर्दाश्त नहीं करेंगे, ये पोर्टुगीज की अथॉरिटी बर्दाश्त नहीं करेगी कि विलियम हॉकिंस मुगलों तक पहुंचे। इन्होंने हर संभव कोशिश की कि हॉकिंस को बीच में ही रोक लिया जाए, लेकिन हॉकिंस को रोकने में वो नाकाम रहे। और हॉकिंस की बहुत अच्छी मुलाकात जहांगीर से हुई। क्यों जहांगीर ने उनसे एक बहुत बेहतरीन खूबसूरत एक उनको रिसेप्शन दिया? क्योंकि एक तो ये जहांगीर के लिए बहुत सारे गिफ्ट्स लाए थे, बहुत सारे गिफ्ट्स लाए थे, तो रिसेप्शन उनकी काफ़ी अच्छी की 1609 में। दूसरा, हॉकिंस टर्की लैंग्वेज जानते थे, तुर्की भाषा को जानते थे, और जहांगीर के कोर्ट में भी जो सारा काम होता था तुर्की भाषा में होता था, यानी टर्की लैंग्वेज में होता था। तो कॉन्वर्सेशन के लिए बीच में कोई इंटरप्रेटर की ज़रूरत नहीं थी। भाषा एक बहुत इंपॉर्टेंट हथियार होता है दोस्तों। आप लोग मुझे पसंद क्यों करोगे? क्योंकि मैं आप लोगों को अपनी भावनाएं समझाने के अंदर सक्षम हूँ, ठीक है। इसी तरीके से अब हथियार कौन है हमारे बीच में? एक कॉमन मीडियम क्या है? हमारी लैंग्वेज। जो लैंग्वेज मैं बोल रही हूँ वो आप समझ रहे हो। अब यहीं पे मैं है स्पेनिश बैठ के, यहाँ पे बैठ के मैं स्पेनिश में समझाती ये चीज़ें आप लोगों को, चाहे मैं कितना भी अच्छा समझा लेती लेकिन आप लोगों को समझ नहीं आता क्योंकि आप उस लैंग्वेज से अवेयर नहीं हैं। इसी तरीके से हॉकिंस टर्की लैंग्वेज जानता था और जो इसको जहांगीर के और करीब कर गया। अब लैंग्वेज के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बीच में कोई इंटरप्रेटर नहीं चाहिए। तो हॉकिंस से काफ़ी खुश हुआ जहांगीर। जहांगीर ने उसको एज अ मनसबदार ऑफ 400, ये क्या होते थे? ये परांगनाएं होते थे, आप एरिया समझ सकते हो। तो 400 एरिया का मनसबदार घोषित कर दिया। मनसबदार एक पोस्ट होती थी रेवेन्यू कलेक्शन के लिए, तो मनसबदार इनको घोषित कर दिया हॉकिन को, और 30,000 की सैलरी पे इसको रख लिया। हालांकि ये 30,000 की सैलरी कभी भी हॉकिंस ने रिसीव नहीं की, क्योंकि वो तो लंबा सपना सोच के आया है, 30,000 से उसका क्या होगा। और हॉकिंस की भारत में शादी कर दी एक अर्मीनियन क्रिश्चियन से जिनका नाम था मुबारक शाह, जिनको मुबारकेशा के नाम से भी जानते थे। इनसे इनकी शादी कर दी, ठीक है। हॉकिंस की शादी हो चुकी और यहाँ पे इनको नौकरी भी मिल चुकी, मतलब फुल सेट है। The grant of trading facility to the English offended the Portuguese. अब पोर्टुगीज को गुस्सा आ रहा है कि इनको क्यों फैसिलिटी मिल गई ट्रेडिंग की, इंग्लिश को क्यों फैसिलिटेट कर दिया कि आप लोग भी ट्रेडेड, ट्रेडिंग कर सकते हो। अब जो ये पोर्टुगीज थे उन्होंने क्या किया, मुगल एम्परर जहांगीर को अपनी फेवर में लेने की कोशिश की, इनको भड़काने की कोशिश की, और किसी ना किसी तरीके से मुगल एम्परर पोर्टुगीज के हक में हो गया। मुगल एम्परर ने क्या किया, पोर्टुगीज का जो शिप है वो पोर्ट पे, सूरत के पोर्ट पे रोक दिया। अब मुगल जो एम्परर था, मैंने क्या कहा, जहांगीर बहुत ज़्यादा डिसीजन मेकिंग में अच्छे नहीं थे। कभी वो पोर्टुगीज की तरफ हो रहे थे तो कभी ब्रिटिशर्स की तरफ हो रहे थे। अब ब्रिटिशर्स परेशान है कि यार कैसा राजा है ये, कभी इधर खिसक जाता है कभी उधर खिसक जाता है, थाली का बैंगन है। तो परेशान होके हॉकिंस ने मुगल कोर्ट 1611 में छोड़ दिया और ये सोचा पहले इन पोर्टुगीज का जुगाड़ करना पड़ेगा, पहले इनको देखता हूँ। नवंबर 1612 में इंग्लिश एक और शिप आता है ब्रिटिशर्स का, एक और शिप आता है, शिप का नाम क्या था? इस शिप का नाम था ड्रैगन। शिप का नाम क्या है? ड्रैगन। और कौन से कैप्टन आते हैं? कैप्टन बेस्ट नाम से एक ब्रिटिशर भारत के अंदर आते हैं और अपने साथ एक छोटा शिप और लेके आते हैं जिसका नाम था ओसियांडर। ठीक है, ये लड़ाई करते हैं पोर्टुगीज से, इसको, इस लड़ाई को नाम दिया battle of Solihull. Battle of Solihull. इस बैटल के अंदर पोर्टुगीज को ब्रिटिशर्स हरा देते हैं। अब जहांगीर बहुत ज्यादा इंप्रेस हो गए क्योंकि जहांगीर को नेवी की बिल्कुल भी जानकारी नहीं थी, कोई स्ट्रॉन्ग नेवी जहांगीर के पास नहीं थी, स्ट्रॉन्ग क्या वीक नेवी भी नहीं थी जहांगीर के पास। जहांगीर इतने ज्यादा इंप्रेस हो गए कि चलो कोई नहीं, एक यूरोपियन पावर को मारने के लिए दूसरी यूरोपियन पावर हमारे यहाँ पे आ गई है, तो हमको बहुत ज़्यादा इन लोगों से लड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पोर्टुगीज़ को लड़ने की ज़रूरत, पोर्टुगीज़ से लड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ब्रिटिशर्स खुद इनसे लड़ रहे हैं और खुद इनको हरा रहे हैं। जहांगीर क्यों पोर्टुगीज से परेशान है? जहांगीर क्यों चाहता है कि ब्रिटिशर्स पोर्टुगीज को हरा दे? देखो इन्होंने, क्योंकि आपको पता है नेवी के अंदर तो बहुत जबरदस्त इनके अंदर ख्याति प्राप्त है, इनको नेवी बहुत ज्यादा स्ट्रांग है इन लोगों की, किनकी? पोर्टुगीज की बात कर रही हूं मैं, ठीक है, बहुत ज्यादा इनकी नेवी स्ट्रांग है। तो नेवी के अंदर ये मुगल कोर्ट की बातें भी नहीं मानते थे, मुगल कोर्ट की बातें भी नहीं मानते हैं, तो मुगल कोर्ट वालों को अच्छा नहीं लग रहा। दूसरा, कोई भी राजा ये बर्दाश्त नहीं करेगा कि कोई यूरोपियन यानी दूसरे देश का व्यक्ति भारत में आ रहा है और अपनी इतनी ज्यादा चला रहा है। तो उन लोगों को प्रॉब्लम थी कि पोर्चुगीज लोग यहाँ पे बहुत ज्यादा अपना अधिकार जमाने लगे हैं। तीसरी, इन लोगों ने पायरेसी शुरू कर दी थी, पायरेसी शुरू कर लेती थी। आपको पता है इनके शिप के ऊपर गन बोट लगी होती थी, गन्स लगी होती थी, जो इनकी बातों को मानते थे ठीक है, नहीं मानते हैं तो उसको उड़ा देते थे ये लोग, उनको भगा देते थे, मार देते थे, बहुत ज़्यादा क्रूअल थे। तो ये सब चीज़ें जहांगीर को पसंद नहीं आ रही है। बेवजह शिप से बहुत ज़्यादा पैसा वसूला जा रहा है, शिप से कि आप इस पोर्ट से गुजरोगे तो आपको पैसा देना पड़ेगा, इस शिप इस पोर्ट से गुजरोगे तो आपको रेवेन्यू देना पड़ेगा। मतलब समुद्र के राजा हो गए हैं। अरेबियन सी तो इनके लिए लेक थी, अरेबियन सी तो इनके लिए एक झील के बराबर थी, आते थे चले जाते थे किसी भी तरीके से, मतलब कि बिना किसी डर के, बिना किसी खौफ के आराम से ट्रेड कर रहे हैं। तो इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पावर राजा को समझ नहीं आ रही है, और राजा की बातों को भी मानने से अभी इनकार करने लगे थे कुन कुन चीज़ों में। तो राजा को समझ आ रहा था बंदे तो स्ट्रॉन्ग हैं, लेकिन मैं इनको कैसे मारूं। तो देखा कि ब्रिटिशर्स आ गए और जो इनको आसानी से हरा गए। 1612 में बैटल ऑफ स्वालीहोल में ब्रिटिशर्स पोर्टुगीज को हरा देते हैं और ये देख के जहांगीर बहुत खुश हो गया और ब्रिटिशर्स की तरफ और ज्यादा हो गया। क्योंकि क्यों परेशान था मैंने आपको बताया, ये लोग पायरेसी करते थे, मुगल गवर्नमेंट के साथ कॉन्फ्लिक्ट इनका हो गया था बहुत बार, क्योंकि इन, इन्होंने मुगल के शिप ही कैप्चर कर लिए थे 1613 में और लूटपाट कर ली थी उनके कार्गोज की। मुस्लिम्स को प्रिजन में डाल दिया था कि या तो आप क्रिश्चियन धर्म में बदलो नहीं तो हम तुम्हें मार देंगे। मुस्लिम्स को जेल में डाल दिया था। अब जहांगीर को ये सब बातें कैसे पसंद आएगी?
अब देखो क्या हो रहा है, ये सारी जो प्लंडरिंग हुई 1613 में, ये कहाँ पे हो रही है? ये सूरत के पोर्ट पे हो रही है। सूरत के पोर्ट पे जहांगीर यानी मुगल कोर्ट के शिप को लूटा लूटा गया, बहुत सारे मुस्लिम्स को जेल में डाल दिया। तो उस समय सूरत के जो इंचार्ज थे, सूरत के जो इंचार्ज थे वो थे मुकर्रब खान। मुकर्रब खान को जहांगीर ने ये ऑर्डर दिया कि जो इन्होंने सूरत के पोर्ट पे हमारा शिप पकड़ा है ना, तो इनसे कंपनसेशन लो और कहो कि इन मुस्लिम्स को छोड़े और इनसे कंपनसेशन लो जो हमारा इन्होंने नुकसान किया है। ठीक है, तो इस तरीके से धीरे धीरे ये अपनी फेवर को लूज करते जा रहे हैं मुगल कोर्ट से। समय आगे बढ़ता गया, शाहजहां का समय आता है। शाहजहां का समय क्या है ये याद रखो, 1628 से सोलह की बातें हो रही है। शाहजहां का समय आता है। Advantage which the Portuguese enjoyed, जो अब थोड़ी बहुत एडवांटेज पोर्टुगीज एंजॉय कर रहे थे वो हमेशा के लिए छिन जाएगी शाहजहां के राज में। और ना केवल ये इंजॉय छिन जाएंगे, साथ में ये होप भी खो देंगे कि जो ये रॉयल फैमिली है यानी जो मुगल दरबार है उसको हम कभी क्रिश्चियनिटी में बदल भी पाएंगे, ये होप भी इनकी गुम हो जाएगी, यानी कि ये उम्मीद भी इनसे छिन जाएगी। कुल मिला के पोर्टुगीज अब वीक होने लगे हैं। ठीक है, अब आगे देखो क्या होता है। अगला जो आप बुक के अंदर आपका टॉपिक है that is capture of Hooghly. अभी तक हम लोगों ने देखा कैसे मुगलों के साथ इन्होंने अपना जो फेवर है वो खो दी। अभी शाहजहां की बातें आएंगी कि शाहजहां के राज में क्यों इन्होंने अपनी जो पावर है वो बिल्कुल खो दी थी। जब मैं डिक्लाइन की बातें बताऊंगी तब बताती हूँ। देखो हुगली के बारे में मैंने आपको बताया था, जो फ्रांसिस्को डी अल्मेडा आए थे, जो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा आए थे, अल्मीडा ने कहीं ना कहीं हुगली के ऊपर अपने बेस बनाने शुरू कर दिए थे। फिर उसके बाद जो आते हैं अल्बकरीक, उन्होंने इस बेस को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर लिया और नीना डा कुन्हा ने भी इन बेसिस को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर लिया। कुल मिला के बंगाल की तरफ यानी ईस्ट की तरफ ये लोग बढ़ते जा रहे थे। अब इसी कैप्चर की बातें मैं आप लोगों को बता रही हूँ, हुगली के कैप्चर की बातें मैं बता रही हूँ। On the basis of imperial फरमान सिरका, इस फरमान का नाम है सिरका, जो इंपीरियल फरमान 1579 में पोर्टुगीज ने रिवर बैंक पे, मतलब जो उस समय शाहजहां का जो मुगल का कोर्ट था, जो मुगल कोर्ट था उस समय उन्होंने एक फरमान जारी किया पोर्टुगीज के लिए, क्योंकि अभी तक तो देखो पोर्टुगीज की फेवर में मामला चल रहा है, 1579 का समय है। फरमान का नाम था सिरका। इस सिरका के अंदर ये लिखा गया कि पोर्टुगीज जो बंगाल के अंदर सतगांव में रिवर बैंक है वहां पे अपने आप को सेटल कर सकते हैं, वहां से अपनी ट्रेडिंग एक्टिविटी को कर सकते हैं। अभी सिर्फ नदी के किनारे इनको बिठाया गया। Over the years, over the year they strengthen their position. अब धीरे धीरे इन्होंने क्या किया, अपनी पोजीशन को स्ट्रेंथन करना शुरू कर दिया। बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स वहां पे बनाने लगे, वहां से ट्रेड का माइग्रेशन होने लगा, बड़े बड़े कार्गोज वहां से जाने लगे और धीरे धीरे खुद को फैला के ये हुगली पोर्ट पे आ गए। ठीक है, हुगली पोर्ट एक बड़ा पोर्ट होता था, बड़ा पोर्ट बंगाल के अंदर माना जाता है, वहां पे इन्होंने खुद को इस्टेब्लिश कर लिया।
दे मोनोपोलाइज्ड द, इन्होंने क्या किया, मोनोपोली इस्टेब्लिश कर ली नमक बनाने में। वहाँ पे कस्टम हाउसेस बना दिए। कस्टम हाउसेस का मतलब क्या है, जो भी शिप वहाँ से गुजरेगा, जो भी सामान की आवाजाही वहाँ से होगी, ये उनसे हाई रेवेन्यू लेने लगे थे। स्पेशली टोबैको के ऊपर बहुत ज़बरदस्त ड्यूटी लगाने लगे थे, बहुत हाई ड्यूटी लगाने लगे थे। नमक बनाने का अधिकार खुद ने ले लिया अपने हाथ में, ठीक है। तो इस ये सारे काम ये सेवनटीन्थ सेंचुरी में करने लगे हैं, बिगिनिंग ऑफ सेवनटीन सेंचुरी में ये काम करने लगे हैं। ये पैसा बहुत ज़्यादा कमाने लगे एज ट्रेडर, और साथ में क्रूअल स्लेव करते थे। क्रूअल स्लेव का मतलब क्या है, जो इनकी बातें मानते थे ठीक है, और जो नहीं मानते थे उनको मार देते थे। हिंदू और मुस्लिम के बच्चों को पकड़ना शुरू कर दिया, उनको स्लेव बनाते थे, उनको क्रिश्चियनिटी के अंदर कन्वर्ट करके उनको स्लेव की तरह ट्रीट करते थे, उनको स्लेव बना लेते थे, खुद का दासी बना लेते थे। मतलब ट्रेडर तक तो ठीक है, पैसा लूट रहे हैं वो तो ठीक है, बच्चे भी लूट गए, हिंदू और मुस्लिम के बच्चों को भी ले गए, और बहुत ही क्रूअल स्लेव जो है इन्होंने स्टार्ट कर दिया। अब क्या होता है शाहजहां के टाइम पे, शाहजहां के टाइम पे जब शाहजहां का राज दिल्ली के अंदर चल रहा है, इस समय इन्होंने कुछ बहुत ही गलत एक्टिविटी की। जो मुमताज महल थी, वहां की दो स्लेव गर्ल्स को, वहां की दो दासियों को के साथ इन्होंने मिसबिहेवियर किया, ठीक है। उन वहां की दो दासियों के साथ इस इन्होंने मिसबिहेवियर किया। अब तुम एक बात समझो, कोई पोर्टुगीज आ रहा है और मुस्लिम की लड़कियों को छेड़ रहा है तो अब बवाल हो जाएगा ना। तो शाहजहां को भी गुस्सा आ गया। शाहजहां ने क्या किया, बोले इनको खदेड़ो यहाँ से। 24 जून 1632 को ऑर्डर दे दिया मुगल कोर्ट ने कि हुगली से इसको हटा दो, जितनी इनकी पोस्टिंग है, जितनी इनकी सेटलमेंट है, सबको बैन करो यहाँ से। और तीन महीने के अंदर अंदर पूरी इनकी कैप्चर कर लिया। तीन महीने के अंदर अंदर हुगली से बिल्कुल खत्म कर दिए पोर्टुगीज। शाहजहां ने, जो शाहजहां थे बंगाल के गवर्नर उस समय कासिम खान थे, कासिम खान को ऑर्डर दिया कि पोर्टुगीज को यहाँ से हटाओ, ठीक है। हुगली फाइनली पोर्टुगीज से आज़ाद हो गई। अभी इस जद्दोजहद के अंदर बहुत सारे मुगल्स के लोग भी मर गए, हजार मैन, ठीक है। 400 लोगों को, 400 लोगों को आगरा लेके जाया गया। ये 400 लोग कौन थे? पोर्टुगीज के लोग थे। मतलब मुगल दरबार ने भी अपने कुछ लोग खोए और साथ में पोर्टुगीज के भी बहुत सारे लोगों का लॉस हुआ। 400 पोर्टुगीज को बंदी बना के आगरा ले जाया गया और उनको दो ऑप्शन दिए गए, या तो आप इस्लाम के अंदर कन्वर्ट हो जाए हो जाओ या हमारे स्लेव बन जाओ, या तो इस्लाम में कन्वर्ट हो जाओ या हमारे दासी बन जाओ, ठीक है। और जितने क्रिश्चियन दिखते थे उनका परसिक्यूशन स्टार्ट कर दिया। शुरुआत में परसिक्यूशन बहुत ज़्यादा था, लेकिन धीरे धीरे वो परसिक्यूशन ग्रेजुअली वो कम हो गया था, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं कि पोर्टुगीज के डिक्लाइन होने की वजह क्या है। पहले देखो इन टोटल पढ़ लो, फिर हम देखते हैं कि किस तरीके से पोर्टुगीज डिक्लाइन हो रहे हैं।
पहली चीज तो देखना, इनका जो डिक्लाइन शुरू होगा वो 1540 के बाद शुरू होगा, 1540 के बाद शुरू होगा, धीरे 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 धीरे, क्योंकि 1540 के बाद देखो क्या हो रहा है, इन्होंने कन्वर्जन पे ज्यादा फोकस कर लिया, रिलीजन कन्वर्जन के ऊपर ज्यादा फोकस कर लिया। अब रिलीजन कन्वर्जन पे फोकस करेंगे तो सीधा से है कि लोग इनके अगेंस्ट हो जाएंगे, हिंदू और मुस्लिम इनके अगेंस्ट हो जाएंगे। अब ये ट्रेड पे ज्यादा फोकस नहीं कर पा रहे हैं, इन्होंने मकसद एक ही बना लिया कि क्रिश्चियनिटी को प्र-, प्रमो-, अ, प्रमोट करना है, ट्रेड के ऊपर ध्यान नहीं दे रहे। तो धीरे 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 इनके बेस जो है वो खत्म होने लगे। और साथ में आप देखो 1540 का समय है, 1540 के अंदर भारत में दिल्ली की गद्दी पे कौन बैठा है इसको देखना साथ में। 1540 पे भारत की गद्दी में हुमायूं बैठा है, ठीक है। हुमायूं जैसे ही जाता है अकबर आएगा, ठीक है, अकबर हुमायूं के बाद आएगा, मतलब कि 1556 के बाद एक पावरफुल राजा आता है, तो इन लोगों का दबदबा वैसे ही कम हो जाता है। साथ में 1605 में, 1608 में और ज़्यादा यूरोपियन पावर आने लगी, 1668 में फ्रेंच लोग भी आ गए, जिससे इनका कंपटीशन बढ़ जाता है। अब कंपटीशन बढ़ जाता है, अब ये लोग क्या देख रहे हैं पोर्चुगीज कि भैया इंडिया में तो बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो गया, रोज की लड़ाइयाँ, रोज का लॉस हो रहा है हमारा, कभी इससे हार गए, कभी उससे हार गए, सब जगह पिटाई हो रही है इनकी, कभी मुगल कोर्ट ने पीट दिया, कभी ब्रिटिशर्स ने पीट दिया। तो इन लोगों ने क्या किया, जो ट्रीटी थी ना टोरडेसिलास की, मैंने आपको बताया था ना फर्स्ट क्लास में, जो ट्रीटी थी टोरडेसिलास की उसको तोड़ दिया। सेवनटीन्थ सेंचुरी की बिगिनिंग में, यानी 1601 के बाद से ही आप देखोगे टोरडेसिलास का कुछ अस्तित्व ही नहीं रह जाता है। टोरडेसिलास के अंदर क्या किया था, अटलांटिक ओशन के अंदर एक इमेजिनरी लाइन बना दी थी और ये कहा था कि इस तरफ तो जाएंगे स्पेन वाले और ईस्ट के अंदर जाएंगे पोर्चुगीज वाले, ईस्ट के अंदर जाएंगे पोर्चुगीज वाले। तो अब ये पोर्चुगीज ने सोचा भाई इंडिया में तो कुछ रहा नहीं हमारा, क्योंकि बहुत सारे कॉम्पिटिटर आ गए हैं हमारे लिए, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने स्पेन के एरिया की तरफ मूवमेंट करनी शुरू कर दी। स्पेन के एरिया की तरफ इन्होंने मूवमेंट शुरू कर दी, यानी साउथ अमेरिका के अंदर अपने बेस बनाने शुरू कर दिए थे। लेकिन ये सोचा कि गोवा को कैप्चर करके रखेंगे इंडिया के अंदर, गोवा को नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि गोवा को इन्होंने लिस्बन के बराबर स्टेटस दे दिया था। याद है ना आपको, मैंने आपको बताया था, अपनी टेरिटरी, अपनी कैपिटल के बराबर इन्होंने गोवा को स्टेटस दे दिया था। लेकिन बाद में आप देखोगे गोवा भी इनसे छिन गया था और गोवा की रेलिवेंस भी कम हो गई थी जब विजयनगर एम्पायर नीचे गिर जाता है तो, ठीक है। नेवल सुपरमेसी के ऊपर ही हमेशा ध्यान दिया, लैंड कंसोलिडेशन की तरफ इन्होंने कभी ध्यान नहीं दिया। रिलीजियस कन्वर्जन पे ज्यादा फोकस करने लगे और यूरोपियन पावर बहुत आ गई थी। ये तो मैंने क्रक्स बताया है। अब हम देखते हैं आपकी स्पेक्ट्रम क्या कहती है, डिक्लाइन क्यों हुआ। एटीन्थ सेंचुरी के अंदर ही, यानी 1701 से ही पोर्चुगीज कमर्शियल इन्फ्लुएंस में अपनी पावर खोने लगे थे, ठीक है। ये पायरेसी करने लगे थे, रोबरी करने लगे थे, क्योंकि 1701 तक और यूरोपियन पावर भी आ गई थी। तो इनका जो प्रॉफिट होता था वो प्रॉफिट रुक गया, प्रॉफिट कम हो गया। तो इन्होंने क्या किया, पायरेसी शुरू कर दी, डकैती शुरू कर दी, रोबरी शुरू कर दी। ठीक है, Hooghly was used by some Portuguese as a base for piracy in the Bay of Bengal. Bay of Bengal में हुगली एक नेचुरल हार्बर, बहुत बड़ा पोर्ट है, यहाँ पे इन्होंने बेस बना लिया अपना पायरेसी के लिए, डकैती के लिए। ठीक है, पोर्टुगीज का डिक्लाइन बहुत वजह से होता है। पहली वजह क्या है, पोर्टुगीज जब लोकल एडवांटेजेस ले रहे थे तो अब देखो क्या हो रहा है पीछे से। अब इन्होंने इंडिया में जब फोकस किया तो पीछे से इजिप्ट, पर्शिया की जो डायनेसिटीज हैं वो पावरफुल होने लगी, यानी मुस्लिम एम्पायर जो है वो पावरफुल हो रहा है वर्ल्ड में। और नॉर्थ इंडिया के अंदर मराठास, नॉर्थ इंडिया के अंदर मराठास पावरफुल हो रहे हैं। मराठास जो छत्रपति शिवाजी वगैरह आप पढ़ोगे आगे, मराठास इतने ज़्यादा पावरफुल हो रहे हैं जो इनके पड़ोस में ही हैं। तो मराठा ने 1739 से 9 में इनसे साल्स्टे और बसीन नाम की जो वसई, आज के दिन आप मुंबई के अंदर वसई नाम से जगह जानते हो, पोर्टुगीज से इन क्षेत्रों को हथिया लिया, इन क्षेत्रों को ले लिया। ठीक है, फिर इन्होंने रिलीजियस पॉलिसीज ऐसी बना ली थी जिसने लोगों को पॉलिटिकल फियर के अंदर डाल दिया। मुस्लिम्स के प्रति इनका एंटागोनिज्म, क्रिश्चियनिटी में सबको कन्वर्ट करने का उद्देश्य, इनकी डिसऑनेस्ट जो ट्रेड प्रैक्टिसेस थी, ठीक है, लोगों ने इनके खिलाफ लोगों को, इन प्रैक्टिसेस ने लोगों के, लोगों को इनके खिलाफ खड़ा कर दिया। ठीक है, Portuguese earned notoriety as sea pirates. Sea pirates के रूप में इन्होंने अपनी छवि बना ली थी। बहुत ज़्यादा वायलेंस, बहुत ज़्यादा एरोगेंट थे ये, बहुत ज़्यादा क्रूअल थे, किसी को मारते हुए डरते ही नहीं थे, एक मिनट में काम कर देते थे किसी का। दूसरा, ये लोग ब्राज़ील की तरफ शिफ्ट हो गए थे, यानी साउथ अमेरिका की तरफ अब ये शिफ्ट हो रहे हैं, वेस्ट की तरफ अब ये शिफ्ट हो रहे हैं। मैंने आपको बताया ट्रीटी ऑफ टोर्डेसिलास की कुछ रेलेवेंस नहीं रहती है। स्पेन और पोर्चुगल दो किंगडम बन गए 1580 से 81 में। स्मॉलर स्मॉलर किंगडम जो है इंग्लैंड और हॉलैंड, ये अब उभर के आ रहे हैं, ये इन दोनों से लड़ने लगे हैं और जिसकी वजह से पोर्चुगीज की जो मोनोपोली है ट्रेड में वो अफेक्ट हो रही है। अब इन्होंने देखा ईस्ट में तो बहुत ज़्यादा खींचापची हो गई है, बहुत सारे लोग आ गए हैं, क्यों ना मैं वेस्ट में जाके यानी साउथ अमेरिका, अमेरिका के अंदर जाके मैं अपने बेस बनाऊं, वहां से मैं ट्रेड करता हूं। ठीक है, अब और क्या वजह थी इनके हारने की, इनके डिक्लाइन की? पहले सी रूट्स की नॉलेज सिर्फ इन्हें थी, लेकिन बहुत लंबे समय तक इनके सी रूट की नॉलेज सिर्फ इन तक नहीं रही। सीक्रेट जो था वो हमेशा के लिए नहीं रहा। डच और इंग्लिश लोगों को भी ओशियन की त-, इनको नॉलेज तो थी, लेकिन अब मैप पता लग गया इंग्लिश और डच को भी कि रास्ता कहाँ से कहाँ जाएगा, तो इनके सी रूट्स की नॉलेज जो है सीक्रेट नहीं रह सकी। बहुत सारी ट्रेडिंग कम्युनिटी यूरोप की भारत में आ गई, जो इनके राइवलरी के रूप में उभर के आई, इनका कंपटीशन, इनके कॉम्पिटिटर के रूप में आई। ठीक है, बहुत ज़्यादा एंटरप्राइजिंग कॉम्पिटिटर और पावरफुल कॉम्पिटिटर थे डच और इंग्लिश। डच और इंग्लिश के पास बहुत सारे रिसोर्सेज थे, खुद को बहुत ज़्यादा एक्सपेंड किया एज कंपेयर टू पोर्टुगीज, और पोर्टुगीज ने जो इनके अगेंस्ट स्टेप उठाए थे उन सभी स्टेप्स को ओवरकेम कर दिया, यानी इनको हर तरीके की लड़ाई में हरा दिया।
धीरे धीरे पोर्टुगीज के जितने पोजेशन थे वो खत्म होने लगे। गोवा जो पोर्टुगीज के पास रह गया था उसने भी अपनी इंपॉर्टेंस को खो दिया था। क्यों? क्योंकि आप देखोगे, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे विजयनगर एम्पायर उभर रहा था। विजयनगर एम्पायर के डिक्लाइन के बाद जब विजयनगर एम्पायर डिक्लाइन हो जाता है तो इसके जो गोवा के आसपास, गोवा की जो रेलेवेंस थी, अब आप एक चीज समझो, बीच में कोई इंस्टीट्यूट है, चारों तरफ दुकानें हैं, ठीक है, चारों तरफ दुकानें हैं, इंस्टीट्यूट पे बच्चे आ रहे हैं, यहाँ पीजी वाला है, यहाँ पे प्रेस करने वाला बैठा है, यहाँ पे धोबी बैठा है, ठीक है, यहाँ पे किराने की दुकान है, यहाँ पे स्टेशनरी की दुकानें हैं, यहाँ पे रेस्टोरेंट है। तो ये हब एंड स्पोक मॉडल होता है। ये आप इकोनॉमी में पढ़ते भी होगे, हब एंड स्पोक मॉडल होता है इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर। बीच में एक मेन बॉडी, मेन इंस्टीट्यूट, और जिनकी बाकी दुकानें सिर्फ इसी इंस्टीट्यूट की वजह से चल रही हैं। सेम काम यहाँ था। जब ये विजयनगर एम्पायर अपनी चरम सीमा पे था, उस समय गोवा के साथ ट्रेडिंग बहुत अच्छी होती थी गोवा पोर्ट पे, लेकिन जैसे ही ये विजयनगर एम्पायर टूट जाता है तो गोवा भी अपनी इंपॉर्टेंस खो देता है और धीरे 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 गोवा की पोजीशन भी इनके हाथ से चली जाती है। स्पाइस का जो इनका ट्रेड था वो डच ने छीन लिया, ठीक है, Goa superseded by Brazil, Brazil ने सुपरसीड कर लिया, ठीक है। 1683 में दो नेवल असॉल्ट्स के बाद, दो नेवी की लड़ाई के बाद मराठा ने गोवा को इन्वेड कर लिया था 1683 में। अब जो ये पोर्टुगीज आए तो भारत को क्या सिखा के गए, भारत के अंदर पोर्टुगीज की क्या सिग्निफिकेंस है, उस चीज को समझते हैं। देखो, ये एक सुपर पावर की तरह भारत में आए, सुपर नेवल पावर की तरह भारत में आए। इनसे पहले भाई इन्होंने एक तो यूरोपियन इरा की तो स्टार्टिंग की ही की, साथ में नेवल पावर की इमरजेंस को भी लेके आए, नेवी की शक्ति को बढ़ाया। इनसे पहले भारत के अंदर चोलाज जो लोग थे, चोलाज कब थे? टेंथ सेंचुरी के अंदर थे। चोलाज लोग थे, केवल वो नेवल पावर को जानते थे, ठीक है। लेकिन पहली बार ऐसा हुआ कि कोई फॉरेन पावर भारत में आई और इंडिया के सी के अंदर खुद का दबदबा बनाया। साथ में इन्होंने ये बताया कि शिप से लड़ाई भी हो सकती है, शिप्स में इन्होंने कैनन लगा के रखे। ये पहले वो थे जिन्होंने ट्रेड के ऊपर मोनोपोली की, यानी कहीं ना कहीं हम इनसे समझ पा रहे हैं कि ट्रेड कैसे कर सकते हैं, यूज ऑफ फोर्स करके, मतलब कि फोर्स का यूज करके, थ्रेट का यूज करके कोई ट्रेड कैसे कर सकता है, ठीक है। इनके खुद के रूल्स थे, खुद के रूल्स खुद बनाए इन्होंने, खुद को अपने समुद्र का राजा कहा इन्होंने, ओशियन ट्रेडिंग सिस्टम खुद बनाया। इनके सिस्टम का नाम क्या था, मैंने आपको बताया भी था फर्स्ट क्लास में, कार्डजे सिस्टम था। जो भी शिप इनके यहाँ से जाता था उससे रेवेन्यू लेने लगे थे। मतलब भारतीय लोगों को समझ आया कि कस्टम नाम की भी कोई चीज़ होती है, सी से भी हम पैसा कमा सकते हैं, ठीक है। शिप्स के ऊपर इनकी गन लैंड होती थी, बॉडी आर्मर होता था इनके पास, मैचलॉक मैन होते थे इनके पास, ठीक है। आर्टिलरी कैसे यूज करनी है, फील्ड गन कैसे यूज करनी है, मुगल्स को समझाया इन लोगों ने।
ड्रिलिंग ग्रुप ऑफ इन्फेंट्री, इसका मतलब क्या होता है ड्रिलिंग ग्रुप? हालांकि स्पेनिश का मॉडल है, स्पेशली स्पेनिश के लोग थे, उनकी ये स्टार्टिंग हुई थी, उन्होंने इन्फेंट्री को स्टार्ट किया था, लेकिन उनसे पोर्टुगीज ने सीखा और पोर्टुगीज से इस ड्रिलिंग को भारत ने सीखा। ड्रिलिंग क्या होता है कि किस तरीके से फौजी को लड़ाई करने के लिए एक गुट यहाँ खड़ा होगा, एक गुट यहाँ खड़ा होगा, एक गुट यहाँ खड़ा होगा, आप पीछे से वार करोगे, इस तरीके से टुकड़ियों में बांट देना, उसको ड्रिलिंग ग्रुप ऑफ इन्फेंट्री कहते हैं। ठीक है, तो इन्होंने इस चीज़ को सिखाया भारत को, हमने इन लोगों से सीख ली। ठीक है, आगे देखो, पोर्टुगीज को बहुत सारी टेक्निक्स आती थी सी में, मास्टर ऑफ इम्प्रूव टेक्निक थे ये सी में, समुद्र के राजा थे। कैसे आप समुद्र के जरिए हैवी आर्मामेंट्स को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जा सकते हो, ये चीज़ें इन्होंने हमें सिखाई। ठीक है, साथ में इन्होंने हमें बहुत सारी स्किल दी। साथ में देखो अब ये लोग आ रहे हैं ना, तो खाने पीने का सामान भी भारत के अंदर बहुत सारा दे के गए, जैसे कैश्यू नट्स जो हम अखरोट खाते हैं, काजू बादाम खाते हैं, कैश्यू नट्स जो खाते हैं, ये सब चीज़ें इन्होंने हमें सिखाई। ड्राई फ्रूट्स कैसे खाते हैं इन्होंने हमें सिखाए। जो समोसे में आज आप आलू देखते हो ना, वो आलू की देन जो है पोर्चुगीज ही है। पटैटोज को पोर्चुगीज ही लेके आते थे, लेके आए हैं। ड्राई फ्रूट खाने भारत ने, भारत को पोर्चुगीज ने ही सिखाए हैं। तो इतनी सारी कल्चरल प्रैक्टिसेस, इतनी सारी स्किल्स भारत के अंदर यहीं से आती है। ठीक है, अच्छा फिर रॉयल आर्सेनल्स के क्रिएशन इन्होंने किए, डॉकयार्ड बनाए, बड़े बड़े शिप्स बनाए, उनको मेंटेन कैसे करना है, पायलट्स को मेंटेन कैसे करना है, मैपिंग कैसे होगी, मैप की जो कूटनीति है वो इन्होंने हमें सिखाई। ठीक है, किस तरीके से एक रास्ते से दूसरे रास्ते पे जा सकते हैं, प्राइवेट मर्चेंट शिपिंग कैसे कर सकते हैं, एक इंडिविजुअल आदमी किस तरीके से व्यापार कर सकता है, ये सब चीज़ें इन्होंने हमें सिखाई। ठीक है, साथ में इन्होंने और क्या योगदान दिया भारत के अंदर, कल्चरल फील्ड में भी इन्होंने बहुत सारा काम किया। पेंटर, भारत के अंदर आर्ट, पेंट, कार्वर, स्कल्प्टर्स, ये सब इन्हीं की ही then है। Teachers, patrons in India of arts, इनको भारत के अंदर आर्ट का पैट्रन कहा जाने लगा। म्यूजिक के अंदर भी इन्होंने एक अलग ही तरीके का म्यूजिक भारत के अंदर दिया। यूरोपियन आर्ट भारत में आया तो वो पोर्टुगीज की ही then है। सिल्वर स्मिथ, गोल्ड स्मिथ, सुनार वगैरह का जो ट्रेडिशन आया गोवा के अंदर, तो पोर्टुगीज के अंदर यहीं से आया। आप देखोगे वो चर्च का जो आर्ट एंड कल्चर होता है ना, कि एक बड़ा सा प्लेटफॉर्म होता है, प्लेटफॉर्म के ऊपर इस तरीके से बड़ी बड़ी विंडोज वाली आकृति होती है। चर्चिज का जो पैटर्न है, चर्चिज के इंटीरियर कैसे होंगे, ठीक है, आप देखोगे जो ये पोर्टुगीज लोग होते हैं चर्च के अंदर इंटीरियर बहुत ज़्यादा वुडन वर्क करते हैं, स्कल्पचर बहुत अच्छा होता था इनका, सीलिंग को कैसे पेंट करना है, ठीक है, आर्किटेक्चर बहुत अच्छा होता था इनका। तो ये सब चीज़ें पोर्टुगीज ने हमें सिखाई।
और फिर इनका कैसे डिक्लाइन हुआ ये हम लोगों ने समझ लिया। तो आज की क्लास में हम लोगों ने पोर्टुगीज को फिनिश कर दिया। कल हम डच को फिनिश करके स्टार्ट भी कल ही हो जाएगा डच, और फिनिश भी कल हो जाएगा, साथ में ब्रिटिशर्स को भी स्टार्ट कर देंगे। Thank you so much guys, take care. आप एक चीज़ याद रखना प्लीज़, एक तो इन वीडियोज़ को शेयर कर दीजिए, आपका एक शेयर मेरा बहुत ज़्यादा मोटिवेशन बढ़ाता है। और जो भी एस्पिरेंट नए जुड़ रहे हैं वो UPSC with Payal Gupta, ये मेरा टेलीग्राम पे चैनल है, टेलीग्राम पे चैनल है, आप लोग इससे जुड़ सकते हो। और साथ में जितने भी मेरी और चैनल्स पे भी वीडियोस आ रही हैं अलग-अलग सब्जेक्ट्स की, उनको भी इंजॉय कर सकते हो। कुछ आप लोगों को प्रॉब्लम लग रही है अगर लेक्चर में तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बताना, मैं इंप्रूव करूंगी उसको। Thank you so much, take care, bye bye.